नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel objective centre पर। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कोणीय मापन यानी कि angular measurement के बारे में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आज का इक्यावन नंबर क्वेश्चन है, the combination set can be used to. संयोजन सेट का इस्तेमाल किया जाता है, किसके लिए किया जाता है? ऑप्शन है चेक एंगुलर सरफेस यानी कि कोणीय सतह की जांच के लिए, ड्रा सर्कुलर एंड आर्क्स यानी कि वृत्त और चाप खींचना, और सी है स्क्राइबर लाइन, और डी है नन ऑफ these. तो कॉम्बिनेशन सेट का यूज हम लोग करते हैं कोणीय सतह की जांच करने के लिए यानी कि चेक एंगुलर सरफेस। तो इसका ये ऑप्शन सही हो जाएगा, check angular surface. Fifty two number question है, accuracy of setting a sine bar, sine bar की स्थिति की यथार्थता। ऑप्शन है is poor for small angle, और बी है is maximum when angle of measurement is, C है decrease appreciably with steep angle, D है is depend on accuracy of outer dimension of sine bar. Sine bar की स्थिति की यथार्थता हम लोग चेक करते हैं decrease appreciable with steep angle यानी कि अधिक उत्थान कोण के साथ समान रूप से घटती है। जो sine bar की स्थिति की यथार्थता रहती है वह अधिक उत्थान कोण के साथ समान रूप से घटती है। तो इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। तिरेपन नंबर क्वेश्चन है, external taper can be accurately measured with the help of. External taper सटीक रूप से किसकी मदद से मापी जाती है? ऑप्शन है sine bar and slip gauge, dividing head, height gauge, clinometer. तो एक्सटर्नल टेपर सटीक रूप से इसकी मदद से नापी जाती है वो रहता है sine bar और स्लिप gauge. तो इसका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। एक्सटर्नल टेपर सटीक रूप से हम लोग मापने के लिए sine bar और स्लिप gauge का प्रयोग करते हैं, तो इसका ये ऑप्शन सही हो जाएगा। बाय टेपर को sine bar तथा स्लिप gauge की सहायता से मापा जाता है और sine bar का उपयोग साठ डिग्री से अधिक वाले कोणों के मापन के लिए नहीं किया जा सकता है। sine bar एक ऐसा मापन यंत्र है जो ज्ञात किए जाने वाले कोण को रेखीय में बदलकर कोणीय व्यवस्थित करने या यथार्थपूर्वक कोण मापने में काम आता है।
Fifty four number question है, which of the following considered as a slip gauge grades. निम्न में से किसे स्लिप gauge की ग्रेड में सम्मिलित करते हैं? ऑप्शन है संदर्भ gauge यानी कि रेफरेंस ग्रेड, और बी नंबर है कैलिब्रेशन ग्रेड, सी है जीरो वन टू ग्रेड और डी है ऑल ऑफ एबव यानी कि उपरोक्त सभी। तो स्लिप gauge की ग्रेड में सम्मिलित किए जाते हैं रेफरेंस ग्रेड भी, कैलिब्रेशन ग्रेड भी, और ये है जो फर्स्ट सेकंड थर्ड ग्रेड ये भी किया जाता है, जिसका डी ऑप्शन से हो जाएगा all of the above. Fifty five number question है, process of ringing in slip gauge is due to. Slip gauge में रिंगिंग प्रक्रिया का क्या कारण है? ऑप्शन है मॉलिक्यूलर कोहेजन यानी कि आणविक आसंजन, बी है मॉलिक्यूलर एडहेजन यानी कि आणविक आसंजन, सी है एयर फ्रैक्शन, डी है एयर वैक्यूम। तो स्लिप gauge में रिंगिंग प्रक्रिया का कारण होता है मॉलिक्यूलर एडहेजन यानी कि आणविक आसंजन, तो इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, आणविक आसंजन। फिफ्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, angle slip gauge measure angle more accurate than. कोण slip gauge dot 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 से अधिक यथार्थता के साथ कोण मापन में करते हैं। ऑप्शन है sine bar, optical flat, autocollimator, D है नन ऑफ these. तो कोण स्लिप gauge sine bar से अधिक यथार्थता के साथ कोण मापन करते हैं, तो इसका ये ऑप्शन से हो जाएगा sine bar. कोण स्लिप gauge sine bar से अधिक यथार्थता के साथ कोण मापन करते हैं। फिफ्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है, the working principle of sine bar is. Sine bar का क्या कार्य सिद्धांत है? ऑप्शन है त्रिकोणमिति, प्रकाशीय, व्यतिकरणीय, बीजगणितीय। तो sine bar का कार्य सिद्धांत होता